नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि यूपी की जो डेली क्लास होती है हमारी, वह शाम को सात बजे होती है। उसी क्रम में हम आगे बढ़ रहे हैं और आज जो हमारा सेशन है वो उनतीसवां सेशन है, यानी कि उनतीसवीं क्लास हम इसकी करा रहे हैं, यानी कि अब तक अट्ठाईस क्लासें जो है हम आपको प्रोवाइड करा चुके हैं, ठीक है। और कल की जो हमारी क्लास थी वो अट्ठाईसवीं क्लास थी और वो क्लास थी हमारी ओ डी ओ पी यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की हमारी क्लास थी और वो क्लास बहुत बेहतर थी और वो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार भी इस क्लास को दिया था, ठीक है। और साथ ही साथ जो है हमारा आज जो टॉपिक है, हम कंटिन्यू टॉपिक कर रहे हैं, लगातार जो टॉपिक चल रहे हैं वो उसी पे क्रम पर कर रहे हैं। और आज जो हमारा टॉपिक है वो है उद्योग प्रसंस्करण, जो डेली हमारा शाम को सात बजे आता है, ठीक है। इस आप इसको आप ज़रा अच्छे से देखेंगे, जो आपकी आगामी परीक्षाएँ जैसे junior assistant हो सकता है, उत्तर प्रदेश पुलिस हो सकता है, ठीक है, इन सभी परीक्षाओं में जो है ना बहुत अहम रोल निभाने वाला है। साथ ही साथ यूपी पीसीएस और यूपी आर ओ आर ओ में भी ये अहम रोल निभाने वाला है। तो आज हम बात करने वाले हैं उद्योग प्रसंस्करण। सबसे पहले क्या होता है कि उद्योग क्या होता है, ठीक है, उद्योग क्या होता है, वाणिज्य क्या होता है, व्यापार क्या होता है, इसके बारे में बताते हैं। व्यापार वह होता है जिसमें वस्तु का खरीद और विनिमय किया जाता है, उसे व्यापार कहते हैं। जैसे कि मान के चलिए कि ये चश्मा, ये चश्मा जो है इसका मैंने बनाया नहीं है, ठीक है, इस चश्मे को मैंने बनाया नहीं है, केवल मैंने इसको किसी भी व्यक्ति से लेकर और मैंने फिर बेच दिया, इसको हम क्या कहते हैं, व्यापार कहते हैं, ठीक है। अगर मैं कल को इसी चश्मे को मैं बनाता और इसी को मैं फिर मार्केट में लेकर जाता तो मैं इसे कहता वाणिज्य, ठीक है, इसकी मार्केटिंग करता चला जाता तो मैं क्या कहते हैं इसको, वाणिज्य कहते हैं। परंतु क्या होता है कि उद्योग जो होता है वो उद्योग होता है जब स्टोर करना चीज़ों को, क्या होता है, स्टोर करना, बनाकर किसी चीज़ को स्टोर करना और ग्राहक खुद हमारे पास आए और उसको जो है हमसे लेकर जाएँ, तो वो क्या होता है हमारा उद्योग। भारतीय अर्थव्यवस्था में उद्योग का योगदान जो है बहुत कम है। हम अगर पॉइंट टू पॉइंट बात कर रहे हैं तो क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था में, अर्थव्यवस्था में उद्योग का योगदान, योगदान बहुत कम है, बहुत कम है। तो साथ ही साथ जो है यूपी में भी कम है, यूपी में भी कम है, यूपी में भी क्या है, कम है। ये बात अपने माइंड में रख लेंगे, ठीक है भाई। अब क्यों है ये असमानता है, ये असमानता जो है उद्योग की असमानता जो है, उद्योग की असमानता ता बड़ी समस्या है यूपी की, बड़ी समस्या है। क्या है ये, बहुत बड़ी समस्या है। इस चीज़ को अपने माइंड में रख लेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए, मैंने कहा कि इसका योग जो है, योगदान जो है वो क्या है, बहुत कम है। यानी कि यूपी की अर्थव्यवस्था ले लीजिए, यूपी की अर्थव्यवस्था या फिर भारत की अर्थव्यवस्था ले लीजिए, इसमें तृतीय क्षेत्र का योगदान जो है ज़्यादा है, तृतीय क्षेत्र का योगदान जो है वो ज़्यादा है। अब बेटा ये तृतीय क्षेत्र क्या होता है, तृतीय क्षेत्र क्या होता है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा क्या होता है। देखिए, जैसा आपको पता होता है कि प्राथमिक क्षेत्र, एक तो होता है प्राथमिक क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र, ठीक है। दूसरा जो होता है वो कौन सा होता है? द्वितीय क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, ठीक है बेटा। तीसरा जो होता है वो आपका कौन सा होता है? वो होता है आपका तृतीय क्षेत्र। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, तृतीय क्षेत्र, ठीक है। अब इसमें क्या होता है? इसमें जो होता है वो क्या होता है? रॉ मटेरियल, यानी कि जो भी कच्चा माल होता है, रॉ मटेरियल होता है, वो इसमें ही होता है। यानी कि कच्चा माल जो होता है वो किससे प्राप्त होता है? वो इससे होता है। यानी कि जैसे मैं कह सकता हूँ कृषि, ठीक है, कृषि या हम पशुपालन, पशुपालन, ठीक है, ये सब चीज़ें जो है इसमें आ जाएंगे, कृषि, पशुपालन, ठीक है। ये किसमें आते हैं? प्राथमिक क्षेत्र में आते हैं। परंतु इसका अर्थव्यवस्था में जो योगदान है वो कितना है? लगभग अट्ठाईस प्रतिशत, अट्ठाईस पॉइंट दो प्रतिशत जो है इसका योगदान है, ठीक है, प्राथमिक क्षेत्र का। जबकि वहाँ देखें उद्योग व विनिर्माण, द्वितीय क्षेत्र क्या होता है? उद्योग व विनिर्माण। तो एक क्वेश्चन ये बन जाएगा कि उद्योग जो है वो किस क्षेत्र का उदाहरण है, तो किसका है? ये द्वितीय क्षेत्र का उद्योग है। इसमें यातायात भी आता है, यातायात, ठीक है, यातायात भी आता है। अब इसका जो अर्थव्यवस्था में योगदान है वो कितना है बेटा? वो पच्चीस पॉइंट पाँच है, पच्चीस पॉइंट पाँच प्रतिशत जो है इसका योगदान है ऑलरेडी। साथ ही साथ अगर हम बात करें तृतीय क्षेत्र जो होता है वो कौन सा होता है? वो बच्चा तृतीय क्षेत्र जो होता है वो आपका होता है सेवा क्षेत्र। क्या होता है? सेवा क्षेत्र। तृतीय क्षेत्र जो होता है सेवा क्षेत्र होता है। इसका योगदान जो है लगभग छियालीस प्रतिशत जो है इसका योगदान है। इतनी बात आपको याद रखना है, ठीक है। यूपी की अर्थव्यवस्था जो है, यूपी की अर्थव्यवस्था अगर हम बात करें, यूपी की अर्थव्यवस्था, यूपी की अर्थव्यवस्था जो है कब तक? दो हज़ार चौबीस तक, यानी कि एक फरवरी दो हज़ार चौबीस तक जो है एक ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था का लक्ष्य था। और कब का तक का? एक ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था का, अर्थव्यवस्था का क्या था? लक्ष्य था, ठीक है। और ये लक्ष्य जो है हमारा पूरा भी हो चुका है, ये लक्ष्य हमारा जो है पूरा भी हो चुका है, इस बात को याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर कुछ बातें आपको इंपॉर्टेंट हो सकती है। सबसे पहले आप बता देंगे कि प्राथमिक क्षेत्र जो होता है बच्चा वो क्या होता है? कच्चा माल, जैसे कि गन्ना है, गन्ना जब हम पैदा करते हैं तो वो कच्चे माल के अंतर्गत आता है, रॉ मटेरियल के अंतर्गत आता है, ठीक है। जबकि उससे जो गुड़ होता है, चीनी बनती है, वो द्वितीय क्षेत्र में आता है क्योंकि हम उसका उद्योग करते हैं। फिर उसका जो उससे मिठाई बनती है वह, परंतु उस मिठाई को बनाने में जो कारीगर लगते हैं, जो सेवा होती है और मिठाइयाँ बनती हैं, मिष्ठान बनते हैं, बड़े बड़े कारखानों में लोग काम करते हैं, वो क्या हो जाएगा? सेवा क्षेत्र हो जाएगा। तो कच्चा माल वाला जो होता है प्राथमिक होता है, उसका उद्योग जो होता है द्वितीय होता है, और सेवा जो नौकरी पैसा होते हैं सब उसमें जो प्राइवेट नौकरी करने वाले, सरकारी नौकरी करने वाले, सब सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इतनी बात याद कर लेना आप। इससे आगे की अगर बात करें तो कुछ दो तीन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। यूपी की जो दो हज़ार बीस में, यूपी की जो दो हज़ार बीस में प्रति व्यक्ति आई थी वो कितनी थी, तो हम दो हज़ार बीस का आंकड़ा लेते हैं। यूपी में 2020 में 2020 में प्रति व्यक्ति प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? ये आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिल सकता है, पुराना है, फिलहाल में कोई दिक्कत नहीं है। इसकी इस समय पर जो थी वो सत्तर हज़ार चार सौ अट्ठारह रुपये थी प्रति व्यक्ति आय। ये कब की है? 2020 की। अगर हम बात करें वर्तमान में, अगर हम वर्तमान में बात करें तो कितनी है? एक, एक लाख पाँच हज़ार। अगर हम बात करें वर्तमान में, वर्तमान में अगर आय की हम बात करें राष्ट्र मतलब प्रति व्यक्ति आय की, तो एक लाख पाँच हज़ार जो है वो ये आय है, ठीक है। और लक्ष्य अगर हम बात करें कि लक्ष्य क्या है, लक्ष्य तो लक्ष्य जो है हमारा एक पॉइंट दो लाख, एक पॉइंट दो लाख का लक्ष्य है, यानी कि एक लाख बीस हज़ार का जो है हमारा वो लक्ष्य है, ठीक है। हम चाहते हैं कि 2025 तक जो है, कब तक, 2025 तक हमारी यूपी की जो अर्थव्यवस्था है उसकी जो राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय है वह कितनी हो जाए, वो हो जाए लक्ष्य जो है प्रति व्यक्ति आय जो हो जाए वो कितनी हो जाए, वो हमारी एक पॉइंट दो लाख हो जाए, यानी एक लाख बीस हज़ार हो जाए, ठीक है भैया। यहाँ से अगर मैं बात करूँ, हाँ इसमें क्या देखिए इतनी आय कम क्यों है, क्योंकि सबसे ज़्यादा भारत में जो है गरीब जो है, सबसे ज़्यादा भारत में गरीब जो है वो कहाँ पर है, वो यूपी में सबसे ज़्यादा संख्या के अनुसार गरीब जो है वो यूपी में है, ठीक है। अगर मैं परसेंटेज के मामले देखूँ तो हिमाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा परसेंटेज के मामले में गरीब है, तो प्रतिशतता के आधार पर अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश में गरीबी देखने को मिलती है, और अगर संख्या के मामले देखें तो यूपी में है। क्यों है यूपी में? क्योंकि यूपी बहुत बड़ा राज्य है, बहुत बड़ा क्या सबसे बड़ा राज्य है, लगभग 22 से 24 करोड़ जनसंख्या है, जबकि 2011 की जनसंख्या के अनुसार 19.98 करोड़ जनसंख्या, इसलिए बहुत ज़्यादा गरीब है। इसलिए यहाँ पर अगर मैं बताऊँ तेंदुलकर समिति के अनुसार अगर मैं यहाँ बताऊँ, हमें तो आंकड़ों से बताना है, तो आंकड़ों की अगर हम बात करें तो तेंदुलकर समिति, तेंदुलकर समिति, ठीक है, तेंदुलकर समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और उन्होंने बताया दो हज़ार ग्यारह डैश बारह में, दो हज़ार ग्यारह डैश बारह में, दो हज़ार ग्यारह डैश बारह में यहाँ पर जो गरीबों की संख्या थी वो लगभग चार पॉइंट नौ करोड़ थी, चार पॉइंट सॉरी पाँच पॉइंट नौ करोड़, कितनी बेटा, पाँच पॉइंट नौ करोड़ यहाँ पर थी, पाँच पॉइंट नौ करोड़। अब बहुत है तो ये तो दो हज़ार ग्यारह बारह की बात है, ये तो ग्यारह बारह की बात है ना, ठीक है। अगर यहाँ पे हम बात करें सी रंगराजन समिति, सी रंगराजन समिति, सी रंग राजन समिति की अगर बात करें, सी रंगराजन समिति के अनुसार, तो इन्होंने कहा कि देश की बयालीस प्रतिशत जनसंख्या जो है वो क्या है, जनसंख्या वो गरीब है। जनसंख्या क्या है बेटा, वो गरीब है, ठीक है। लो बताइए, अगर हम 20 करोड़ मान लें, 20 करोड़ मान लें और 20 करोड़ का बयालीस परसेंट निकाल दें तो चार दुनिया आठ, लगभग लगभग 9 करोड़ जनसंख्या जो है वो गरीब हो जाएगी, लगभग 9 करोड़ जनसंख्या जो है वो क्या हो जाएगी, गरीब हो जाएगी, ठीक है।
इतनी बात याद रखना है। अगर हम यहाँ पर एक दो बात और करें, पहले इसको रिकॉल कर लो। यूपी की जो है, यूपी में 2020 में प्रति व्यक्ति आय जो थी वो कितनी थी? सत्तर हज़ार चार सौ अट्ठारह थी। वर्तमान में जो आय है वो कितनी है? एक लाख पाँच हज़ार है। वहीं पर लक्ष्य जो है हमारा एक पॉइंट दो लाख रुपये, यानी कि एक लाख बीस हज़ार हमारा दो हज़ार पच्चीस तक लक्ष्य है। तेंदुलकर समिति का कहना यह है कि दो हज़ार ग्यारह दस बारह में जो थे लगभग छः करोड़ लोग जो थे यहाँ गरीब थे, परंतु श्रीरंग राजन समिति ने कहा है कि बयालीस प्रतिशत जो है यहाँ पर लोग अभी भी हैं, मगर वर्तमान में गरीबी का कोई आंकड़ा सरकार ने प्रस्तुत नहीं किया है। वर्तमान में गरीबी का कोई आंकड़ा जो है सरकार ने प्रस्तुत नहीं किया है। इसको या तो ये कह सकते हो कि ये एक सरकार की नाकामी है, या ये कह सकते हो कि आंकड़े जुटाने में जो है टाइम लगता है इसलिए, या फिर ये कह सकते हो कि जनता खुद जागरूक नहीं है इस वजह से गरीबी के आंकड़े नहीं मान रही, या तो फिर ये सोचिए कि सरकार जो है अपने काम को छिपा रही है, कुछ भी कह सकते हो हम इसमें। ठीक है, चलिए इससे आगे अगर हम बात करते हैं तो भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो कितनी है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था, भारत की अर्थव्यवस्था जो वर्तमान में इस टाइम कितनी है, एक तीन पॉइंट तीन पॉइंट एक ट्रिलियन है। तीन पॉइंट कितनी है? तीन पॉइंट एक ट्रिलियन है। तीन पॉइंट एक ट्रिलियन है। तीन पॉइंट एक ट्रिलियन अर्थव्यवस्था है। ठीक है, इतनी ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था है। और वैसे अगर क्रम देखें तो भारत की जो अर्थव्यवस्था है, भारत की जो अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था है वो चौथी, चौथी सबसे, सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, सबसे बड़ी, चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अगर हम बात करें तो नंबर एक पर जो है वो किसकी है? अमेरिका की। नंबर एक पर किसकी है? अमेरिका की है। नंबर दो पर अगर हम बात करें तो किसकी है? चीन की है। ठीक है, नंबर तीन पर अगर हम बात करें तो किसकी है? जापान की है, जापान की है। नंबर चार पर अगर हम बात करें तो किसकी है? वो आपकी भारत की है, क्योंकि भारत की नंबर छः पर अगर हम बात करें, सॉरी नंबर पाँच पर अगर बात करें तो जर्मनी की है, जर्मनी की है। नंबर पाँच छः पर अगर हम बात करें तो ब्रिटेन की है। किसकी है? ब्रिटेन की। ठीक है भाई, ये थी। मगर हमें यहाँ पे किससे काम करना है? सॉरी, हमें पाँचवें नंबर पर ब्रिटेन है, सॉरी फिर छठे पे जर्मनी है आई थिंक। ठीक है, पाँचवें नंबर पर क्या है? ब्रिटेन है। पाँचवें नंबर पर क्या है? ब्रिटेन। ठीक है, फिर बाद में छठे पे जो है वो जर्मनी है। ठीक है भाई, तो हमें तो भारत से मतलब है, कितनी है भारत की? वो भारत की जो है पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। अगर बात करें लक्ष्य की, अगर हम लक्ष्य की बात करें तो भारत का 2025 तक का लक्ष्य, लक्ष्य जो है वो पाँच ट्रिलियन वाली वाली अर्थव्यवस्था का है, अर्थव्यवस्था का है कि पाँच ट्रिलियन वाली सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था जो है भारत की होनी चाहिए ये। मगर मैं भारत की अगर यहाँ बात करूँ, भारत के प्रति व्यक्ति आय, अगर मैं यहाँ बात करूँ भारत के प्रति व्यक्ति आय, जो बहुत ज़रूरी है जानने का आने के लिए, तो भारत में, भारत में प्रति व्यक्ति, प्रति व्यक्ति आय अगर हम यहाँ बात करें भारत में प्रति व्यक्ति आय तो एक पॉइंट नौ लाख, कितनी है, एक पॉइंट नौ लाख रुपए है, यानी क्या है एक पॉइंट नौ लाख रुपए है, यानी कि इसे हम कह सकते हैं एक लाख नब्बे हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति आय है। और भिन्न भिन्न यहाँ पर जो है यूपी में उद्योग की असमानता है और भिन्न भिन्न प्रकार के यहाँ यूपी में जो है उद्योग होते हैं। ठीक है, इतनी बात आपको आगे होगी आप समझ में, आप इसको जो है अच्छे से नोट कर सकते हो। ठीक है भाई, बढ़िया तरीके से नोट कर लें इस चीज़ को। ठीक है भाई, अब बात करते हैं यूपी में उद्योग, क्योंकि यूपी में उद्योग कौन कौन से हैं। ठीक है भाई, यूपी में प्रमुख उद्योग, यूपी में प्रमुख उद्योग इंपॉर्टेंट। अगर हम यहाँ बात करें सबसे पहले तो चीनी उद्योग, नंबर एक पर चीनी उद्योग, नंबर एक पर बात करते हैं चीनी उद्योग की। ठीक है भाई, नंबर एक पर चीनी उद्योग की बात करते हैं। ठीक है, नंबर एक चीनी उद्योग की बात करते हैं। राज्य के पहली प्रथम चीनी मिल जो थी, राज्य की, राज्य की प्रथम चीनी मिल, चीनी मिल कहाँ पर? देवरिया। कहाँ पर है? प्रतापगढ़, प्रतापपुर, प्रतापपुर देवरिया। ठीक है, ये आई थिंक उन्नीस सौ तीन में थी शायद, उन्नीस सौ तीन में बनी थी, उन्नीस सौ तीन में। ठीक है, यूपी अगर हम बात करें इसमें आगे, क्योंकि ऐसा ना पॉइंट टू पॉइंट अगर बात करेंगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा। तो यूपी सहकारी चीनी संघ, चीनी मिल संघ, यानी कि यूपी सहकारी, यूपी सहकारी चीनी मिल संघ मोस्ट है। यूपी चीनी मिल संघ कब बनी? उन्नीस सौ तिरसठ में, उन्नीस सौ तिरसठ में। ठीक है, इसके बाद में अगर हम बात करेंगे तो यूपी चीनी निगम लिमिटेड, यूपी चीनी, यूपी चीनी निगम लिमिटेड। ठीक है, ये भी एग्जाम में खूब आता है, पूछ सकता नहीं भी आएगा तो, तो क्या है उन्नीस सौ इकहत्तर। ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर याद रहेगा। अगर हम बात करते हैं यूपी में संचालित चीनों की, चीनी मिलों की संख्या कितनी है, तो यूपी में, यूपी में संचालित, संचालित मिलों की संख्या, मिलों की संख्या कितनी है? तो मैं बताऊं तैंतीस इसमें संचालित मिल हैं जो वर्तमान में चल रहे हैं, बड़े मिल, लिमिटेड मिल जो है, ठीक है। अगर हम बात करें सबसे बड़ा, अगर बात करें बड़ा परिक्षेत्र जो है, जो बड़ा परिक्षेत्र है इसका, चीनी मिल का जो बड़ा परिक्षेत्र है वो कौन सा है? तो बड़े परिक्षेत्र में अगर हम बात करेंगे जहाँ मिलों के मामले में है तो मेरठ है, बरेली है, लखनऊ है। तो कहाँ कहाँ है? मेरठ, बरेली, लखनऊ। तो इस बात को थोड़ा सा याद रखेंगे, परिक्षेत्र जो है मेरठ, लखनऊ, ठीक है। कौन कौन सा हो जाएगा? एक तो आपका हो जाएगा मेरठ, मेरठ, फिर आपका हो जाएगा लखनऊ, ठीक है, और बरेली, ठीक है। जो परिक्षेत्र हैं, परिक्षेत्र कहाँ के हैं? मिलों के, ठीक है, मिलों के परिक्षेत्र हैं। बस इतनी बात याद रखनी है, ठीक है। आ रही बात है, तो ये आपको याद रखना है, आपका जो है चीनी मिल उद्योग यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। चीनी मिल के मामले में जो है, चीनी मिल के मामलों में जो है ये अग्रणी है, ऐसा मान सकते हैं, ठीक है। चीनी सबसे ज़्यादा जो होती है, अगर राज्य की बात करें तो चीनी सबसे ज़्यादा जो होती है वो महाराष्ट्र में होती है, मगर किससे? चुकंदर से चीनी वहाँ होती है महाराष्ट्र में। हमारे यहाँ जो होती है चीनी वो गन्ने से ज़्यादा होती है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो मिलें हैं, अगर हम देखें, अगर चीनी की सबसे ज़्यादा मिलें देखें तो कानपुर सबसे ज़्यादा आता है, मगर वहाँ संचालित मिलों की संख्या नहीं है, वहाँ लिमिटेड मिलों की संख्या नहीं है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं सबसे ज़्यादा चीनी मिलों की संख्या जो है, अगर डायरेक्ट आपसे आ जाए कि चीनी मिलों की संख्या, चीनी मिलों की संख्या कहाँ पर है, तो ये आपका हो जाएगा, आपका हो जाएगा कानपुर, ठीक है। क्या हो जाएगा? कानपुर हो जाएगा। यहाँ याद रखना है सबसे ज़्यादा चीनी मिलों की संख्या। इतनी बात अपने माइंड में जो है अच्छे से रख लेना, ठीक है। सूती वस्त्रों की सर्वाधिक मिलें भी कानपुर में। अगर सूती वस्त्रों की बात करें तो सूती वस्त्रों की जो सर्वाधिक जो है वो भी कहाँ पर है? कानपुर में मिले, ठीक है। चलो अगर हम बात करते हैं दूसरा सूती वस्त्र उद्योग। क्या बात करते हैं? सूती वस्त्र उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, ठीक है। दूसरे नंबर पर हमारा ये उद्योग है सूती वस्त्र, सबसे प्राचीन उद्योग अगर हम यहाँ करेंगे तो यह भारत का, यह है भारत का सबसे सबसे प्राचीन उद्योग है, उद्योग है, ठीक है, ये याद रखना है, ठीक है। सूती वस्त्रों की मिलें, सूती वस्त्रों की मिलें, ठीक है, सर्वाधिक कहाँ पर होती हैं? कहाँ पर हैं? कानपुर में। इसी वजह से उत्तर भारत का, उत्तर भारत का मैनचेस्टर क्या कहा जाता है? मैनचेस्टर इसे कहा जाता है। चीनी मिल के कारण इसे क्या कहा जाता है? मैनचेस्टर कहा जाता है, ठीक है भैया। ये बात आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सूती वस्त्र के कारण, सॉरी, सूती वस्त्र के कारण जो है क्या पाया कहा जाता है? मैनचेस्टर इसको कहा जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पर तो देखिए क्या रेशम साड़ी जो है वो कहाँ पर है? बनारस में। इसमें तो रेशमी अगर साड़ी की बात करेंगे, रेशमी साड़ी, साड़ी बात करेंगे तो कहाँ पर है? वाराणसी, वाराणसी इससे पता चलता है। अगर चिकन करी की बात करेंगे, चिकन करी की बात करेंगे तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा? लखनऊ मिल जाएगा सुनने को। तो ये सब जो है ना विश्वविख्यात है, ये सब कैसे हैं? विश्वविख्यात, ठीक है। जरी जरदारी की अगर हम बात करें, जरी जरदारी जो है, तो जरी जरदारी जो है वो कहाँ पर है? रामपुर में। या जरदोजी जो होती है, तो जरी जरी जरदारी, जरी जरदारी जो है वो मुझे ऐसा लगता है कि रामपुर के साथ साथ बरेली, बरेली बदायूं यहाँ पर भी है। रामपुर में तो है ही है, रामपुर में तो है, परंतु यहाँ पर भी है। कहाँ पर? बरेली बदायूं और आपके रामपुर में भी देखने को यहाँ पर मिलता है, ठीक है। अगर हम बात करें तो ठीक है। तो जरदोज जरदोजी जो होता है वो भी, रेशमी साड़ी भी, चिकन करी भी, तीनों जो हैं वो तीनों जो है वो क्या है? विश्वविख्यात है। क्या है? विश्वविख्यात, ठीक है। ऐसा मान के चलिए विश्वविख्यात का मतलब यह है कि रेशमी साड़ी जो है, रेशमी साड़ी जो है वो यूएई में भी जाती हैं, यूएई में भी जाती हैं, ठीक है। चिकन करी जो है वो ये भी यूएई में भी वहाँ के लोग इसको यूज़ करते हैं पहनने में। जरदोजी का तो मुझे पता नहीं है कहाँ कहाँ जाती हैं, ठीक है। इतनी बात यहाँ से याद रखेंगे, ठीक है। अगर हम बात करें वस्त्र उद्योग में ही, सूती वस्त्र नहीं, डायरेक्ट वस्त्र उद्योग में बात करें तो अगर यूपी में बात करेंगे तो यूपी में तो मैंने बता दिया है, ठीक है। अगर बात करें देश में तो क्या है वस्त्र उद्योग में, देश में अगर सबसे आगे बात करें तो गुजरात, कौन है? गुजरात। गुजरात सबसे नंबर एक पर है। यहाँ पर क्वेश्चन आ जाता है सबसे गुजरात है, महाराष्ट्र तीसरे नंबर पर यूपी है, तो महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर पर जो है वो क्या है? यूपी है। तो यूपी का जो वस्त्र उद्योग है वो कौन से नंबर पर है? तीसरे नंबर पर, ठीक है। और गुजरात जो है वस्त्र उद्योग में पहले नंबर पर है। तो पता कॉटन का कपड़ा जो है वो यहाँ पे मिलता है, प्योर कॉटन जो मिलती है वो कहाँ मिलती है? वो गुजरात में मिलती है, ठीक है। अब इससे जुड़े जुड़ी अगर मैं बातें बताऊँ तो कुछ ऐसी होती हैं, भारत में जो है वो गुजरात में जो है वो आपका क्या होता है? अहमदाबाद, अहमदाबाद। महाराष्ट्र में जो है वो आपका मुंबई, ठीक है। और यूपी में जो है कानपुर, ठीक है। ये ऐसी जगह है जहाँ पर वस्त्र उद्योग कारखाने हैं, ठीक है। अब कुछ नोट पॉइंट करके लिख लेंगे यहाँ बातें, नोट पॉइंट करके एक क्वेश्चन फंसेगा जरूर, नोट इन पॉइंट, बच्चों को नहीं पता चलता, एक जगह जो नहीं है एक जगह नहीं मिलती। तो सबसे पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, पहले तीन को देख लेते हैं, पहला दूसरा तीसरा, जो तीन मोस्ट है, और एक और कर दो, चलो चारों दिशाओं की बात कर लेंगे तो चौथा। सबसे पहले अगर हम बात करें तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, मैनचेस्टर क्या हो जाएगा? कानपुर। क्या हो जाएगा? कानपुर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, इसी बार पूछा गया था, ठीक है। तो पश्चिम भारत का जो मैनचेस्टर है वो कौन सा हो जाएगा? पश्चिम भारत का मैनचेस्टर, पश्चिम भारत का मैनचेस्टर क्या हो जाएगा? मुंबई हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मुंबई हो जाएगा पश्चिम भारत का मैनचेस्टर, ठीक है भाई, ठीक है। उत्तर पश्चिम का मैनचेस्टर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? उत्तर पश्चिम का, उत्तर पश्चिम भारत का मैनचेस्टर तो कौन सा हो जाएगा? अहमदाबाद, अहमदाबाद हो जाएगा, ठीक है। ये भी मोस्ट है। तो तीन हो गए। एक और इम्पोर्टेंट होता है जो आपका होता है दक्षिण भारत का मैनचेस्टर, कोयम्बटूर। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर, मैनचेस्टर कौन सा होता है? कोयम्बटूर, ठीक है, कोयम्बटूर। ये आपको याद रखने हैं चारों, इनमें से कोई सा एक आपको देखने के लिए मिल सकता है। यानी कि उत्तर भारत का मैनचेस्टर जो है वो किसे कहते हैं? कानपुर में कहते हैं। मैनचेस्टर का मतलब होता है जहाँ पर सबसे पहले व्यापार शुरू किया गया हो, जहाँ पर सबसे पहले जो है वस्त्र व्यापार शुरू किया गया हो, ठीक है। ये विश्व की जब ज्योग्राफी पढ़ोगे तो वहाँ पर आपको और भी ज़्यादा देखने को मिलेगी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा व्यापार हुआ हो उस बात को कहते हैं। फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा? मुंबई आ जाएगा, उत्तर पश्चिम भारत का मैनचेस्टर, वहीं पर उत्तर पश्चिम भारत का मैनचेस्टर जो है अहमदाबाद आ जाएगा, भारत का मैनचेस्टर जो है वो आपका कोयम्बटूर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद में हम देखने वाले हैं रेशम उद्योग। रेशम उद्योग के ऊपर हम बात करने वाले हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रेशम उद्योग, क्योंकि रेशम की बात पूछी जाती है यहाँ पर। तो प्रदेश में जो है अगर सबसे पहले बात करें, प्रदेश में रेशम वस्त्र के उद्योग केंद्र जो है वो ती, तीन है, वैसे तो तीन है, एक तो वाराणसी, कानपुर, इटावा, ठीक है। मोदी नगर भी ज़्यादातर देखा जाता है, तो कानपुर हो जाएगा, वाराणसी हो जाएगा, इटावा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बात करने वाले हैं सबसे पहला तो यूपी में रेशम वस्त्र उद्योग के प्रमुख केंद्र, प्रमुख केंद्र वो कौन से हो जाएंगे, वो कौन से हो जाएंगे? तो मैं आपको बताना चाहूँगा नंबर एक पर जो आपका हो जाएगा वाराणसी, वाराणसी, ठीक है। नंबर दो पर जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा इटावा, चलो इटावा। नंबर तीन पर आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा मोदी नगर, मोदी नगर, ठीक है। नंबर चार पर जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा आप कानपुर, क्या हो जाएगा? कानपुर, ठीक है भाई। तो ये चारों जो हैं वो इम्पोर्टेंट है, चारों जो हैं इम्पोर्टेंट है। यानी कि क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से ध्यान दो, पहले नंबर पर जो है वाराणसी हो जाएगा, दूसरे नंबर पर जो है आपका इटावा हो जाएगा, तीसरा मोदी नगर हो जाएगा, चौथे पर हो जाएगा कानपुर में। सबसे ज़्यादा जो है वो क्या है आपका वाराणसी। कहते हैं ना बनारस की रेशम की साड़ी बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। बनारस की साड़ी जो है विश्वविख्यात है, ठीक है। मलमल की छपाई के लिए जो है वो कौन सा है? मथुरा। अगर हम बात करें यहाँ पर मलमल, मलमल की छपाई, छपाई के लिए, छपाई के लिए क्या प्रसिद्ध है? वो है आपका मथुरा। क्या है? मथुरा। मलमल की छपाई के लिए क्या प्रसिद्ध है? मथुरा, विश्वविख्यात। ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो विश्वविख्यात हैं, अगर बात करें तो, ठीक है। अगर हम यहाँ बात करें बैंडेज, ठीक है, चिकित्सा उपासी, चिकित्सा उपासी बोलते हैं बैंडेज को, चिकित्सा, चिकित्सा उपासी बैंडेज को बोलते हैं। तो इसमें कौन कौन है? इसमें मुरादाबाद, मुरादाबाद, ठीक है, ये इसमें प्रसिद्ध है। चिकित्सा उपा उपोसी जो होता है ये सबसे मोस्ट होता है, ठीक है भाई, चिकित्सा उपोसी में सबसे मोस्ट होता है। अब बात करते हैं, इतनी बात करने के बाद रेशम के प्रकार कितने होते हैं। तो रेशम के प्रकार हमें पता होने चाहिए, रेशम के प्रकार हमें पता होने चाहिए, रेशम के प्रकार, ये इंपॉर्टेंट। रेशम के प्रकार कि रेशम कितने प्रकार की होती है। तो रेशम कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की हमारी जो है रेशम होती है, ठीक है बच्चा। तो पहली जो होती है, पहली रेशम जो होती है इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्या होती है आपकी? सहतूती रेशम होती है, सहतूती रेशम, ठीक है। दूसरे नंबर की जो होती है वो कौन सी होती है? वो होती है टसर रेशम। कौन सी होती है? टसर रेशम। तीसरे नंबर की जो रेशम होती है वो होती है आपकी आ, आपकी टसर हो जाएगी, एक हो जाएगी अरंडी रेशम। क्या हो जाएगा? अरंडी, अरंडी रेशम, ठीक है। और आपकी चौथे नंबर की जो हो जाती है सहतूती होगी, टसर होगी, अरंडी होगी, और एक होगी मूंगा। कौन सी होगी? मूंगा, मूंगा रेशम, ठीक है भाई। ये होती हैं आपकी चार प्रकार की, ठीक है। इसका जो पता चलता है कि भाई सहतूती रेशम किससे होती है, तुम्हें पता है सहतूत से होती है। सहतूत, सहतूत के वृक्ष से प्राप्त, ठीक है। अब टसर रेशम जो होती है किससे होती है? अर्जुन के वृक्ष से प्राप्त होती है। किससे होती है? अर्जुन के वृक्ष से, अर्जुन के वृक्ष, वृक्ष जो बिल्कुल ऐसे लगते हैं जैसे आंवला टाइप, ठीक है, आंवला टाइप जो वृक्ष लगते हैं, बिल्कुल फल लगते हैं, ऐसे रहता है। और आपका जो होती है अरंडी जो होती है, अरंडी का पेड़ होता है, अरंडी का पेड़ होता है, अरंडी के वृक्ष से, ठीक है, अरंडी का वृक्ष होता है वहाँ से। मूंगा जो होता है मूंगा का वृक्ष है, मूंगा के वृक्ष से, ठीक है भाई। तो ये भी चीज़ें जो है आपको पता होनी चाहिए, परीक्षा में ये भी चीज़ें पूछ ली जाती हैं, ठीक है भैया, ये चीज़ें पूछ ली जाती हैं बहुत। सबसे महंगी जो होती है वो कौन सी होती है? सबसे महंगी जो होती है वो यही होती है मूंगा, सबसे महंगी, सबसे महंगी, सबसे महंगी सिल्क कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? सिल्क, सबसे महंगी सिल्क बोलते हैं इसको, ठीक है। तो सहतूती रेशम हो चुकी है, ठीक है, टसर हो चुकी है, अरंडी हो चुकी है, मूंगा हो चुकी है, ये चीज़ें आपको पता होनी ज़रूरी है, ठीक है। इसके बाद में जूट उद्योग की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? जूट उद्योग की।
जूट उद्योग देख लेना, बाद में अगर नौकरी नाकरी नहीं लगी तो उद्योग भी ध्यान देना, सब उद्योग पता होने चाहिए, ठीक है। तो जूट उद्योग की अगर हम बात करें तो जूट में जो है वो तीन मिल हैं जो सबसे प्रसिद्ध हैं जूट में, ठीक है। तो जूट में जो है, जूट उद्योग में क्या है, तीन प्रसिद्ध। तो सबसे ऐसा मान लो जूट सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, जूट सबसे ज़्यादा जो होती है वो कहाँ पर होती है, तो गोरखपुर साइड जो होती है वहाँ सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। गोरखपुर सबसे ज़्यादा होती है, ये याद रखना है, ठीक है। गोरखपुर में सबसे ज़्यादा होती है जूट जो होती है, तो सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है, गोरखपुर में। गोरखपुर में सबसे ज़्यादा जो है जूट होती है। अब अगर हम बात करें कि जूट का सबसे पहला जो कारखाना था, मील जो थी वो कहाँ थी, सहन सहजनवा, कहाँ पर है, सहजनवा, ये जगह है कहाँ की, गोरखपुर की, गोरखपुर, ठीक है। तो सबसे पहला मील जो है यही था, सबसे पहला मील यही था, किसका, जूट का, सबसे पहला मील यही था जूट का, ठीक है। दूसरे नंबर पर जो था वो किस, कौन सा था, वो था कानपुर, कानपुर दूसरा जो, ठीक है, दूसरा मील, ठीक है। ये तीसरे नंबर पर अगर मैं बात करूं तो आपका महाराजगंज, महाराजगंज, ये तीन तीन मीलों को थोड़ा याद रखो, ठीक है। तीन मील ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तीन के तीन यहाँ से, ठीक है। इतना हो गया होगा। इसके बाद जो है आप इसे नोट करो, हम बात करेंगे कागज़ उद्योग की, ठीक है। हम बात करेंगे कागज़ उद्योग की, ठीक है भाई, कागज़ उद्योग, ठीक है। इसके बाद जो है हमारा क्या है, कागज़ उद्योग है, वो इंपॉर्टेंट है कागज़ उद्योग। देखिए कागज़ उद्योग की अगर हम बात करें तो कागज़ की सर्वाधिक मिलें जो है वो मुजफ्फरनगर, जबकि सहारनपुर, कानपुर, लखनऊ इसमें केंद्रित है ये, ठीक है। सबसे ज़्यादा अगर बात करें तो, तो सबसे पहले नंबर पर अगर हम बात करें तो मुजफ्फर मुजफ्फरनगर, ठीक है, मुजफ्फरनगर में, जबकि केंद्रित जो है वो कहाँ पर है, केंद्रित जो है, ठीक है, केंद्रित जो है वो कौन कौन सी जगह है, वो आपकी कौन सी जगह है केंद्रित, सहारनपुर है, कानपुर है, ठीक है, सहारनपुर, कानपुर, सहारनपुर, सहारनपुर, ठीक है, कानपुर, ठीक है, मेरठ, मेरठ, लखनऊ, लखनऊ, ठीक है। ये केंद्रित जगह है जहाँ पर आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दफ्तरी कागज़ जो बनता है गन्ने की खोई से बनता है, कौन सा दफ्तरी कागज़, दफ्तरी कागज़, कागज़ जो बनता है वो किससे बनता है, गन्ने की, गन्ने की खोई, खोई का मतलब समझते हो, अपशिष्ट, अपशिष्ट किससे, अपशिष्ट से। और ये कहाँ पर है, मेरठ में, ठीक है भैया, कहाँ पर है, मेरठ में। इतनी बात याद रखना, ठीक है। यूपी में सर्वाधिक निर्माण इसी का ही होता है। अगर हम बात करें तो यूपी में सर्वाधिक, सर्वाधिक जो निर्माण होता है, सर्वाधिक निर्माण जो होता है वो इसी का होता है, ठीक है। इतनी बात आपने माइंड में रख लेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो एल्युमिनियम उद्योग जो है वो हमारा अंतिम उद्योग हो जाएगा अभी ये आज का, ठीक है। तो आज जो हमारी क्लास रहेगी वो क्या रहेगी, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम जो है उद्योग, ठीक है भाई, एल्यूमिनियम उद्योग मोस्ट है, बहुत ज़्यादा मोस्ट है, समझ लीजिए। यूपी में एल्यूमिनियम का संयंत्र जो है सोनभद्र रेणुकूट में स्थापित। कहाँ पर है? यूपी का संयंत्र है वो कहाँ पर है आपका? एल्यूमिनियम जो है रेणुकूट में, रेणुकूट समझते हो सोनभद्र में है, ठीक है। तो ये क्या है, यूपी में एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का संयंत्र जो है, संयंत्र कहाँ पर है? सोनभद्र, सोनभद्र रेणुकूट, रेणुकूट बहुत अच्छा स्टेशन है, रेलवे स्टेशन रेणुकूट का बहुत अच्छा स्टेशन है रेणुकूट का, ठीक है। ऐसा लगता है जैसे हिमाचल में हम घूम रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर कौन सी है? हिंडाल्को है। कौन सी है यहाँ पर? हिंडाल्को, हिंडाल्को क्या है? हिंडाल्को एल्युमिनियम कंपनी। इसका फुल फॉर्म जो होता है वो क्या होता है? हिंदुस्तान एल्युमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। इसका फुल फॉर्म होता है हिंदुस्तान एल्युमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ठीक है। अगर हम बात करें कि सबसे ज़्यादा जो बॉक्साइट प्राप्त होता है वो कहाँ से होता है? वाराणसी और बांदा से होता है, ठीक है। और अगर हम विद्युत संयंत्र की बात करें, विद्युत संयंत्र की बात तो जो है आपका कोरबा, ठीक है, कोरबा जो है एक विद्युत संयंत्र है जहाँ पर बिजली प्राप्त होती है यहाँ से। तो मैं इतनी याद रख लो बस, और ज़्यादा चीज़ें याद रखने की जरूरत है नहीं। और एक और बात आपको थोड़ा सा बताना पड़ेगा कि एल्युमिनियम जो होता है, एल्युमिनियम आज वर्तमान में, ठीक है, वर्तमान में, वर्तमान में एल्युमिनियम, एल्युमिनियम का प्रचलन, प्रचलन क्या हो रहा है? बढ़ रहा है, धीरे धीरे क्या हो रहा है? धीरे धीरे क्या हो रहा है? बढ़ रहा है, ठीक है भाई। ये बात थोड़ी सी याद रखनी है। एल्युमिनियम क्या होता है? एल्युमिनियम क्या होता है? एल्यूमिनियम जो होता है विद्युत का, एल्युमिनियम, एल्यूमिनियम विद्युत का, विद्युत का अच्छा सुचालक होता है, सुचालक होता है, क्योंकि पहले जो था एल्युमिनियम के जो थे तार आते थे बिजली में, ठीक है, और वो विद्युत को कम मतलब नष्ट करते थे, इस वजह से एल्युमिनियम का प्रयोग करते थे। परंतु क्या हुआ, आगे बढ़ते जो है चोरी होने लगी एल्युमिनियम के तारों के, तो फिर लोहे के तार करने पड़े, ठीक है बच्चा। तो आज क्लास काफ़ी बड़ी हो जाएगी वरना तो फिर तो आज जो हम क्लास अपनी यहीं रोकते हैं, कल को जो है यहाँ से आगे क्लास शुरू करते हैं। अगर सेशन आपको पसंद आए तो सेशन को शेयर कर देना, और जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। और अगर पूरी यूपी का रिवीजन चाहते हैं तो प्ले लिस्ट आपकी बना दी गई है, पूरी यूपी को जो है एक बार देख लेंगे, रिवाइज कर लेंगे और आपके जो है यूपी के समस्या जो है दूर हो जाएगी, ठीक है बच्चा। तो मिलते हैं कल अपने इसी प्लेटफॉर्म पर इसी समय, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।